दोस्तों हम लंबा दूरी तय करने वाले हैं, जाएंगे पानी में और आएंगे बहुत तेजी में, ठीक। चलिए हमारे साथ जुड़े रहिए।
swimming करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, आप जानकारी ले सकते हैं गूगल के माध्यम से। इस जगह पर हम तैर रहे हैं वहाँ पे पच्चीस से तीस फीट पानी अभी है।
दोस्तों पानी में हम थक चुके हैं, सांस फूल रहा है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Swimming is the best exercise, but आप डेली टू डेली कीजिए, बहुत अच्छा एक्सरसाइज है swimming, और इससे स्वास्थ्य सही रहता है, पैर हाथ में दर्द नहीं होता है। और डॉक्टर के पास जाइएगा और यदि पूछिएगा कि swimming कैसा एक्सरसाइज है और करना चाहिए कि नहीं, जरूर डॉक्टर आपको सजेस्ट करेंगे।
डॉक्टर के पास जाने से बचना चाहते हैं, स्वस्थ रहना चाहते हैं तो swimming कीजिए, स्वस्थ रहिए। चलिए चलते हैं एक और बार।
दोस्तों हम पानी में तैरने वाले हैं और लंबी दूरी तक तय, तय करने वाले हैं। उसके बाद उधर से आएंगे, हमारे साथ एक दो सहयोगी हैं, थोड़ी देर में दिखने लगेंगे। चलिए शुरू करते हैं। चलिए चल भाई, चल भाई।
अरे भाई चल जा भाई, वीडियो में राजू जाएगा भाई।
ध्यानपूर्वक देखिएगा हम किस प्रकार से पीछे की तरफ से आसानी पूर्वक हम तैर रहे हैं, ध्यानपूर्वक देखते रहिएगा।
बैक swimming करते समय दो तीन बातों का ध्यान रखना है। आपके नाक कान मुंह में पानी घुस सकता है, इसलिए अपने नाक कान मुंह को ऊपर की ओर रखना है और हाथ आसानी पूर्वक चलाते रहना है, जिस प्रकार से हम चला रहे हैं।
ध्यानपूर्वक देखिए।
swimming करने आपको आ जाएगा तो किसी प्रकार आप पानी में तैर सकते हैं, जैसे मन करे वैसे। लेकिन जब तक swimming करने नहीं आता है, कम पानी में तैरना है और सीखने का अभ्यास करना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, बेसिक से swimming कैसे करना है, आप जाकर सीख सकते हैं और सीखने के बाद आप swimming कीजिए। धन्यवाद, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा।